अलो फ्रेंज, मैं आशीश पंडे, son of Shri Rakesh पंडे आप मुझे पहचान रहे होंगे, पिछले चार दिनों से मीडिया ट्राइल मेरे उपर जो चल रहा है, पुरे हिंदुस्तान में ऐसा है मुझे प्रोजेक्ट किया जा रहा है कि जैसे मैं कोई टेर्रोस हूँ और वॉंटेड हूँ और पुरे देश की पुलिस मुझे डूम रही है, मेरे लिए लुकाउट जारी किया गया है जी हां मैं इसको डिनाई नी कर रहा हूँ कि उस दिन रात को यह घटना हुई थी मुझे इसकी जानकरी दो या तीन दिन बात पता लगी थी जब वो वीडियो वायरल हुआ लेकिन इस घटना को सिर्फ एक पक्ष के द्वारा ही दिखाये जा रहा है, उनके समर्थन में दिखाये जा रहा है अगर इसको पता लगाये जाए कि उस दिन रात को क्या हुआ था, CCTV फूटपेज दिखाये जाए यह देखा जाए कि लेडिस टॉलेट में कौन गुसा हुआ था, वहां से बाहर निकल के किसने किसको धंकी दी थी जी हाँ, यह भी सारी चीजे देखने वाली है जब बाहर निकले, मैं उसको भी मानता हूँ कि मैं गाड़ी से सुरक्षार्थ अपना लाइसेंस वेबन लेके गाड़ी से निकला था मैंने ना उसको दिखाया है, ना उसके उपर ताना है, वेबन मेरे पैर के पीछे, साइड में, पूरे टाइम मेरे साथ था आप लोग मुझको बोल रहे हैं कि मैंने उस लड़की से अबदरता की, उसको पिस्टल दिखाया, उसको धंकी दी, मैंने उस लड़की को एड्रेस तक नहीं किया, मैंने उससे बात नहीं की, मैं उसकी तरफ मुकातिब तक नहीं हुआ, उसने मुझे धक्का दिया, उसने म तो ही अपना सरेंडर करूंगा और दूसरी चीज जिस तरीके से मीडिया मेरे ट्राइल कर रही है चार दिन से मैं आप लोगों को यह बताना चाहता हूं और पॉलिटीशन का बेटा होना या पॉलिटीशन का भाई होना कोई गुनाह नहीं है इस देश में अलग से एक बिजनसमेन हूं अपना बिजनस करता हूं हभी टेक्सेस फाइल करता हूँ, पिछले 20 साल से कर रहा हूँ, मेरे खिलाफ आज तक ना तो किसी को थपड़ मारने की रिपूर्ट है, ना है किसी के कोई की सिविल केस भी मेरे उपर नहीं है कि मेरा किसी से कोई विवात चल रहा हो किसी सिविल केस का. जहां तक रही लाइसेंस की बात मेरा licency weapon है, पिछले 20 साल से मेरे पास लाइसेंस है, मेरे खिलाफ आज तक उस license को लेके, अब मैंने कोई तमीजी करी हो किसी के साथ, कि किसी के साथ कोई अबद्र वेवार किया हो, ऐसा कभी आज तक मेरे साथ नहीं होगा. जी हां, मैं जाओंगा, मैं सरिंडर करूंगा, मैं अपनी सारी बात रखूंगा, मेरे आप लोगों से खली यही विंती है, कि एक बार आप लोग CCTV फोटेज निकलवा के देखिये कि अंदर क्या हुआ था, किसने किसको धंकी दी थी, उसने मुझे जान से मारने के धंकी दी थी, जब मैंने उससे बात स्रूंग से बाहर निकलने को बोला है, मैंने सिक्योरिटी बुला है, सिक्योरिटी ने उससे बाहर जाने को बोला, आप सिक्योरिटी वालों का बैयान लिजे, ह्याथ होटल के स्टाफ से बैयान लिजे, आपको सारी जानकारी हो जब देग ! थेंक्यू बरोमच !